हेलो दोस्तो वेलकम बैक टू माई चानल घर्चो जवनान लाइब स्टाइल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो आज मुए आपको बहुत ही टेस्टी इजी मैक्रो नी पस्ता दिखा रही हूँ तो चलिए हम पस्ती की सामगरी देखते हैं यहाँ पर मैंने दो वाटी पस्ता लिया है इधर मैंने नमक लिया है काली मिर्च पाउडर कटा हुआ गार्लिक कटा हुआ अधर दो हरी मिर्च कटी हुई यहाँ पर मैंने टमाटर सास लिया है और टमाटर केचप और बार में यह आपके पास होगा या नहीं ये चिली फ्लेक्स हैं ये भी डाल सकते हैं यहाँ पर महिने कटा हुआ टमातर एक वाटी एक वाटी हरा मतार एक वाटी कटिवी सिम्ला मिर्च एक वाटी कटा हुआ ट्याज एक वाटी कटा हुआ गाजर और एक वाटी कटा हुआ हो भी और एक गार्णिशिंग के लिए ये महिने धनिया लिया है हरा धनिया पास्ता बनाते हैं पहले हम ग्यास ओन करते हैं ग्यास हाई प्लेम पर रखते हैं और उसमें बर्तन रखते उसमें पानी डालते हैं इसमें हम नमक डालते हैं थोड़ा सो ओईल डालते हैं अब हम उसमें पास्ता डार देंगे उसे हम लगबग पाच-छे मिनिट तक उबालेंगे लगबग पाच-छे मिनिट तक इसे उबालना है यह देखिए पाच मिनिट हो गए यह देखिए पकने लगाया भी अब हम एक जाली में इसको निकल देगे हैं अब हम ग्यास वन करके कड़ाई रखते हैं ग्यास के कड़ाई रखकर उसमें हम दो टिबल स्कून ओईल डाल रहे हैं उसमें हम कटववा लगसुन डाल रहे हैं कटववा अद्रख डाल रहे हैं ट्यास डाल देंगे उसे हम अच्छे से सोटे करेंगे उसमें हम डालेंगे घरी मिर्च उसके बाद कटा हुआ गाज़त डालेंगे और कटा हुआ मटर डालेंगे हरे मटर यह क्यों मैं पहले डाल रहे हुँ क्योंकि इसके पकाने में जरा देर सी लगते इसलिए मैं पहले मटर और गाज़र डाल रहे हुँ अब हम उसमें डालेंगे कटा हुआ गोबी एक वाटी सिम्ला मेच और टमाटर इसमें हम डालेंगे नमक मेरे पास इतनी भाजिती मैंने सब डाल दिये हैं आपके पास एक भी वेजितेबल होगा तो भी चलिए अब हम उसमें टालेंगे काली मेस्ट पाउडर उसके बाद टमाटर सास उसके बाद टमेटो केचप और फिर से एक बाद इसे हम सटे करेंगे बहुत ही इजी है बस्तो गर्प्याप चरू ट्राइप जिए इसे हम एकी तरह से सटे करेंगे जास की प्लेम एक दम लो करेंगे जास की प्लेम लो रखे हैं और यह हो गया हमारा पेस्टी पास्ता उपर से हम गर्नेशन के लिए उसमें गनिया डालते हैं यह हो गया अपना रेडी पास्ता रेप में जब करेंगे देखे बहुती बढ़ी है बहुती थेस्टी अच्छा लगता है सब्सक्राइब कीजिए घर चो जवन अन लाइफ स्टाइल को और धनते बटन को दबाईए हमारे लेटेस वीडियो देखने के लिए